So friends, a very warm welcome to all of you. So finally Canara Bank probationary officers PO जो रिक्रूटमेंट हुआ था लास्ट ईयर IBPS PO का, उसकी ज्वाइनिंग आ चुकी है और ज्वाइनिंग डेट अनाउंस कर दी चुकी है। जो बहुत सारे कैंडिडेट्स को मेल रिसीव हो चुका है, मेरे भी कलीग को मेल रिसीव हुआ है, तो मैं उस बारे में बात करने वाला हूँ। साथ ही साथ मैं बताने वाला हूँ कि डीवी, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, मेडिकल और ट्रेनिंग और ज्वाइनिंग में कौन-कौन से फॉर्म्स रिक्वायर्ड होंगे, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होंगे आप सबको, तो उस बारे में मैं बात करने वाला हूँ। तो चलिए अपने वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। तो वीडियो स्टार्ट करने के साथ मैं बता दूं, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं ऐसे बहुत सारे नोटिफिकेशन आप सबके लिए लेके आता हूं। साथ ही साथ मैं एग्जाम्स के लिए जो क्वेरीज होती हैं सारे क्वेरीज को मैं आंसर करता हूं। तो चलिए देखते हैं कि क्या मेल आया है, उसको पहले हम देख लेते हैं। तो ये मेल आया है, आ, आप स्क्रीन पे देख लें दोस्तों, एक मिनट लोड हो रहा है ये। तो देख लीजिए अब दोस्तों, ये है कुछ Canara Bank recruitment of probationary officers CRP 9 intimation mail. मेरे फ्रेंड को ये मेल आया है कल ही, सॉरी 4 तारीख को रिसीव हुआ था, बट उसने मुझे आज बताया, तो मैं सोचा कि बहुत सारे कैंडिडेट्स को भी पता नहीं चल पाया होगा, तो उन सब के लिए एक अच्छा रहेगा कि आपको मालूम चल जाए। Canara Bank personnel management section human resource की तरफ से आया है। डियर सर, ये इस तरह का है, दिस रेफरेंस, ये आपको कुछ कुछ चीज़ें लिखी हुई हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं। In terms of the said offer of the appointment and induction training program will be conducted from 23rd November, uh, to fifth, fifth, uh, December. तो दोस्तों यहाँ पे बता दिया है कि इंडक्शन ट्रेनिंग प्रोग्राम कंडक्ट कराया जाएगा 23 नवंबर से लेकर 5 दिसंबर तक आप लोगों का इंडक्शन ट्रेनिंग प्रोग्राम चलेगा। 9 बजे आपको पहुँच जाना है। अब देखते हैं आगे क्या लिखा हुआ है। However, you are requested to report on 22nd November Sunday by 9 AM. तो आप सबको क्या है कि प्री रिक्रूटमेंट फॉर्मेलिटी जो होती है उसके लिए, अ, इन्होंने बताया है कि कोलकाता में इन्हें, इन्हें जो है वो, अ, आप इनको रिपोर्ट करनी है 22 नवंबर संडे को 9 बजे तक इनको रिपोर्ट कर देना है, ठीक है। You will be informed regarding the hotel arrangements for your stay on reporting completion of, of the pre recruitment formalities. उसके बाद आपको होटल्स के बारे में, होटल अरेंजमेंट के बारे में बता दिया जाएगा कि आपको कहाँ पे आपको एकोमोडेशन फैसिलिटी प्रोवाइड कर दी जाएगी। Further during the documents verification process on twenty second November, Learning and Development Centre Kolkata, we are also arranged online biometric verification, जहाँ पे आपका ऑनलाइन बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन होगा, थंब इंप्रेशन लिया जाएगा आप सबका, ये सबको आपको पता ही होगा। On completion of induction training you will be posted to a branch office anywhere in India. दोस्तों इस बात को आप नोट डाउन कर लें कि 5 दिसंबर को जब आपका ट्रेनिंग खत्म होगा तो उसके बाद आपको कहीं भी पोस्ट कर सकते हैं ये सब, कि आपको और एनीवेयर इन द इंडिया, क्योंकि ये ऑल इंडिया पोस्ट है तो कहीं भी आपको कर सकते हैं।
अब देख लेते हैं क्या लिखा हुआ, please bring the following certificates. अब ओरिजिनल्स की बात कर लेते हैं दोस्तों कि क्या क्या ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होंगे। Medical certificate of physical fitness form इन्होंने दिया हुआ है, मैं दिखाने वाला हूँ किस तरह मेडिकल फॉर्म है वो वाला। From a government medical officer not below the rank of an assistant civil surgeon along with the self declaration form duly attest. दोस्तों देख लें कि आपको ध्यान रखना है असिस्टेंट सिविल इंजीनियर से नीचे के पोस्ट नहीं होने चाहिए, जिस भी आप डॉक्टर से आप, आप मेडिकल सर्टिफिकेट बनवाएंगे तो वो नहीं होना चाहिए। A candidate should be medically fit to discharge, तो आपको पता ही है कि मेडिकली फिट होना चाहिए आपको। Character and conduct certificates from the from three respectable persons not related to you, तो आपको करेक्टर कंडक्ट सर्टिफिकेट भी बनाना है जो कि आपसे जुड़े हुए नहीं होने चाहिए, उनसे ही बनवाना है आपको। एक तो होना चाहिए one must be from principal और head of department of the college university last attended. आपने जो लास्ट कॉलेज अटेंड, अटेंड किया था वहाँ का हेड ऑफ द डिपार्टमेंट या प्रिंसिपल जो होते हैं उनका होना चाहिए। And the remaining two from the gazetted officers और बैंक ऑफिसर्स, तो आप किन्हीं दो बैंक ऑफिसर्स या एक गैजेटेड ऑफिसर एक बैंक ऑफिसर या दो गैजेटेड ऑफिसर से आपको करेक्टर सर्टिफिकेट लेना है। टोटल थ्री करेक्टर सर्टिफिकेट्स होने चाहिए आपके पास। एम्प्लॉय एक्सचेंज रजिस्ट्रेशन कार्ड होना चाहिए आप सबके पास अगर रजिस्टर्ड है तो। In case has not registered with the employ तो the card has already expired, the clause is not applicable. आपके पास अगर नहीं है तो कोई ज़रूरत नहीं है। एंड अनकंडीशनल रिलीविंग लेटर और एंड गुड कंडक्ट सर्टिफिकेट, तो जहाँ भी आपने लास्ट काम किया है, अगर आपने मेंशन किया था कि आप कहीं प्रीवियसली एम्प्लॉयड थे तो आपको वहाँ से एक रिलीविंग लेटर लेना है। रिलीविंग लेटर ध्यान रखें दोस्तों, रिलीविंग लेटर होना चाहिए, तो आपको वो लेना है। और गुड कंडक्ट सर्टिफिकेट, वहाँ से भी आपको एक करेक्टर सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा, तो ध्यान रखें इस चीज़ का, जहाँ भी आपने लास्ट काम किया हुआ है उनके साथ, उनके लिए। Should be duly signed by the authorised signatory of the H R department. H R department जो भी आपका होगा वहाँ से साइन होना चाहिए, किसी और का होने से नहीं चलेगा दोस्तों। Emails under signed relieving letters, conditional relieving letters, letters are not issued by competent authority are not acceptable. कोई भी ईमेल से काम नहीं चलेगा, आपको ध्यान रखना है कि प्रॉपर फॉर्मेट में होना चाहिए। Request for extension of time shall be either sent in writing writing to the address mentioned below और स्कैंड कॉपी इन पीडीएफ फॉर्मेट। तो ये दे दिया गया आपको। अटेस्टेशन फॉर्म इन थ्री सेट्स, अभी मैं दिखाने वाला हूँ कि कौन कौन से फॉर्म्स आपको चाहिए होंगे, उसके थ्री कॉपीज होने चाहिए originals, duly mentioning the full postal address of the office of the superintendent of the police under whose jurisdiction your residence comes. तो आप जो भी जहाँ भी आपका रेसिडेंस है वहाँ के जो एसपी ऑफिस है वहाँ पे जाना है आपको और वहाँ का एड्रेस देना है आपको। तो हाँ, अब बॉन्ड की बात कर लेते हैं कि बॉन्ड कितना होने वाला है दोस्तों। तो आप देख लीजिए स्क्रीन पे वन लाख का बॉन्ड होना चाहिए प्लस जीएसटी, तो अराउंड मुझे लगता है वन लाख एटीन थाउजेंड के अराउंड आपको bond format will be provide with the time of joining. जब ज्वाइन करेंगे तो आपको एक बॉन्ड फिल कराया जाएगा। तो ये हो गया। Please bring copies of all the certificates duly attested by gazetted officer along with the original certificates. तो अब क्या क्या सर्टिफिकेट चाहिए वो आप देख लीजिए दोस्तों। S S L C certificate होना चाहिए, डेट ऑफ बर्थ इसमें होना चाहिए, जैसे कि पासिंग डेट ऑफ बर्थ आप ले सकते हैं, डेट ऑफ टेंथ का पासिंग जो होता है उसमें डेट ऑफ बर्थ मेंशन होता है, तो वो बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए।
Copies of marksheets of qualifying exams, tenth का, ट्वेल्थ का, आपके कॉलेज का, आपके अपने पीजी के है तो पीजी का भी, सारे ही आपके मार्कशीट होने चाहिए। ओरिजिनल की बात हो रही है दोस्तों, ये जेरॉक्स नहीं ओरिजिनल होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। अब बात कर लेते हैं डिग्री सर्टिफिकेट होना चाहिए या प्रोविजनल सर्टिफिकेट। डिग्री या प्रोविजनल कोई भी एक होने से चलेगा। आप दोनों, आप बोलेंगे दोनों नहीं है तो फिर नहीं होगा दोस्तों, आप कोई एक अरेंज कर लें जल्दी से जल्दी। कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए, अगर आपने कास्ट मेंशन किया है तो उसी परफॉर्म परफॉर्मा में जो कि उन्होंने दिया हुआ था उस परफॉर्मा में आपको कास्ट मेंशन होना चाहिए, उसका फॉर्मेट आपको चाहिए, उसका सर्टिफिकेट चाहिए। ओबीसी है तो जो डेट ऑफ ज्वाइनिंग है उससे ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए और क्रीमी लेयर का क्लॉज उसमें होना चाहिए दोस्तों। अगर ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से हुए हैं तो आपको उसके अकॉर्डिंग आपको फॉर्मेट आप देख लेंगे कि क्या लिखा हुआ है, मैं आपको स्क्रीन पे दिखा दे रहा हूँ। मेडिकल सर्टिफिकेट के बारे में बता चुका हूँ आपको। प्राण नंबर है तो आप लेते आएंगे, वो कार्ड का प्राण कॉपी लेते जाएंगे। ये हो गया दोस्तों। उसके बाद ये भी लाना है self attest copy of the PAN card, mandatory है दोस्तों। पैन कार्ड आपको लेके जाना है, उसकी सेल्फ अटेस्टेड कॉपी, मतलब आप ब्रिंग उसका जेरॉक्स ले लेंगे, फोटो कॉपी लेके उसमें अपना साइन करके लेके जाएंगे। पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ लेके जानी है पाँच, आपको ध्यान रखना है दोस्तों, पाँच रहना चाहिए। तो बता दिया मैंने आपको। जो भी रूल्स बताया गया है उनको स्ट्रिक्टली फॉलो करना है। कोई भी रूल अगर नहीं फॉलो हुआ तो वो आपको आपका कैंडिडेचर कैंसिल हो जाएगा वहीं पे। और आपको कोविड के लिए प्रिकॉशनरी मेजर्स हैं, क्या क्या बता देना चाहता हूँ मैं आपको। आपको मास्क कंपलसरी है, पहन के जाना ही है, साथ ही सो, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करनी है। आरोग्य सेतु ऐप डाउनलोड कर लें फ़ोन में दोस्तों, अगर आपने डाउनलोड नहीं किया है तो अभी से डाउनलोड कर लें। जितने भी कैंडिडेट्स जाने वाले हैं डीवी के लिए वो आरोग्य सेतु ऐप डाउनलोड कर लें। उसके बाद will be check with thermoguns, आप जब वहाँ जाएंगे तो आपको एक जो टेम्परेचर चेकिंग का होता है थर्मोगन्स, उससे आपका टेम्परेचर चेक किया जाएगा। ये बता दिया गया आपको। अगर आपको कुछ भी क्वेरी है तो आप कॉल कर सकते हैं Monday to Friday ten A M to one P M and two P M to five P M, ये ये नंबर है वहाँ का, आप यहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हैं उसके लिए आपको क्वेरी है तो। अब ये तो बता दिया मैंने। अब देखते हैं कि क्या क्या फॉर्म्स आए हुए हैं, तो उस उसको देख लेते हैं दोस्तों हम लोग। वीडियो थोड़ी लंबी हो रही है दोस्तों, लेकिन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि क्या क्या फॉर्म आया है। डियर सर मैडम, ये आपको बता दिया गया है। और यहाँ पे आपको ये देख लिया अटेस्टेशन फॉर्म्स है, फॉर्म एट है, जो कि मुझे लगता है ये देखिए आपका फॉर्म एट हो गया, डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट अटेस्टेशन फॉर्म है, फॉर्म फॉर्मेट फोर है आपका, ये आपका हो गया दोस्तों किसके लिए, schedule S T S C S T के लिए हो गया। आपका फॉर्मेट फाइव जो है वो आपका ओ बी सी के लिए हो गया। फॉर्मेट सिक्स हो गया आपका डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट, फॉर्मेट सेवन हो गया आपका income asset certificate E W sections के लिए है। सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म है कोविड रिलेटेड के लिए जो होना चाहिए दोस्तों आपके पास। आ, आपके आपको ये दिखा देता हूँ दोस्तों मैं अटेस्टेशन फॉर्म किस तरह का होने वाला है, ताकि आपको अभी से क्लियर पिक्चर लग जाए, क्योंकि मैं भी सिलेक्ट हो चुका हूँ। जहाँ भी मैं ज्वाइनिंग किया है मैंने वहाँ पे भी इस तरह का मांगा गया था, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए कोई फॉर्म फिल करने में। किस तरह का चाहिए आपको डॉक्यूमेंट्स वो सब मैं आपको अभी बता देता हूँ।
देख लेते हैं दोस्तों क्या है इसके अंदर। ये है कुछ इस तरह का। यहाँ पे आपको फ़ोटो लगानी है दोस्तों। यहाँ पे आपका सरनेम होगा, जो भी सरनेम आप देखिए दोस्तों यहाँ पे सरनेम पहले होगा, जैसे कि झा नीरज है तो झा पहले होगा, नीरज बाद में होगा दोस्तों। इस तरह से कुछ लिखेंगे। प्रेजेंट एड्रेस डालना है आपको, जो भी है, होम एड्रेस डालना है आपको। आप लास्ट फाइव इयर्स में कहाँ कहाँ रहे हैं आपको वो डालना है। आप कहीं भी रहे होंगे, अगर आप रहे हैं एक साल से ज़्यादा उस प्लेस में तो आपको मेंशन करना है, एक साल से कम रहे हैं तो आपको मेंशन करने की ज़रूरत नहीं है। फादर्स नेम होगा, पोस्टल एड्रेस होगा, प्रोफेशन होगा, अगर आप जॉब कर रहे थे तो आपकी अगर स्पाउस है तो उसको लिखना है आपको, नेशनलिटी है, father mother, exact date of birth, जो भी चीज़ें हैं आप वहाँ से नोट डाउन कर लेंगे दोस्तों। ये सब चीज़ें आपको पता है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस होंगी आपकी, डेट ऑफ एंटरिंग, लिविंग, सब कुछ आपको सही से लिखना है। आप अपने सर्टिफिकेट को चेक करके लिखेंगे, कुछ भी अपने मन से नहीं लिखेंगे। कहीं एम्प्लॉयड थे आप तो उस एम्प्लॉयर का बारे में आप सब कुछ लिखेंगे, reasons for job leaving, government purpose के लिए मैंने जॉब छोड़ा, ये लिख के कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें दी गई हैं इसमें। तो ये कुछ था आपका अटेस्टेशन फॉर्म। इसके तीन कॉपीज होने चाहिए, जैसे जैसे मैं आपको बता चुका हूँ। देखते हैं दोस्तों कि मेडिकल सर्टिफिकेट किस तरह का होगा, वो आपको एक आइडिया लग जाएगा कि किस तरह का मेडिकल सर्टिफिकेट होगा और कौन-कौन से टेस्ट आपको करा लेने हैं। दोस्तों ये खुल चुका है मेडिकल सर्टिफिकेट फॉर्म, देख सकते हैं F one four six one form का नाम है। आपको बताया था मैंने, जो service general service civil surgeon होगा उनसे ही आपको लेना है। हाइट वेट आपका होना चाहिए। यहाँ पे जो भी आपको टेस्ट है आपको वो कंडक्ट करवानी है वहाँ से। देखिए दोस्तों, clinical assessment of heart, blood pressure, lungs, abdomen होना चाहिए आपका। ये सारी चीज़ें आपको मेंशन की जाएंगी। आपको यही फॉर्म जो मिलेगा उसी को प्रिंट आउट लेके लेके जाएंगे। देखिए इसमें लिखा हुआ है कैनरा बैंक, तो इस तरह का मेंशन रहेगा उसमें, उस तरह का आपको वहाँ पे आपको इसी फॉर्म में करवाना है। उनका अपना फॉर्मेट से होने से नहीं चलेगा। आप डॉक्टर को बोलेंगे कि सर हमें ये फॉर्म दिया गया है, आप इसी फॉर्म पे करें। यहाँ पे हॉस्पिटल का सील होना चाहिए, बहुत मैंडेटरी है। सिग्नेचर ऑफ द जो भी डॉक्टर सिविल सर्जन होंगे, चीफ मेडिकल ऑफिसर होंगे आपके हॉस्पिटल के, वहाँ से चलेगा। रैंक, डेजिग्नेशन, रजिस्ट्रेशन नंबर, ये सारी चीज़ें उसमें होनी चाहिए दोस्तों। कोई भी गलती ना करें, जो चीज़ दिया रहेगा उसको आप पूरा का पूरा लिखेंगे। ये देख लीजिए दोस्तों, इस तरह का कुछ रहने वाला है। तो और दोस्तों मैंने आपको बता दिया है सब कुछ फॉर्म के बारे में। फिर भी अगर आपको कोई डाउट हो रहे हो रहा है फॉर्म के बारे में कि किस तरह फॉर्म फिलअप करना है, नहीं करना है, तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें मेरे। ये टेलीग्राम चैनल है मेरा study live hundred, study live hundred. आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले, वहाँ पे मैं आ, सारे आपके डाउट्स को दूर करूँगा। आपका कोई डाउट है तो कमेंट कर ले, कमेंट पे भी मैं सारे डाउट को दूर कर दूंगा आपको। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.